एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ छोटे छोटे उपाय जो हम डेली रूटीन में करते हैं तो हमारा भाग्य सोया हुआ जाग सकता है। यानी कि बहुत सारे लोग हैं जो परेशान हैं कि हाँ मैम हम क्या करें, हमारा काम बनता ही नहीं है, हमने बहुत सारे उपाय कर लिए, बहुत कुछ कर लिए, तब भी उपाय करने के बाद भी हमारा भाग्य नहीं जाग रहा, जैसे कि भाग्य हमारा सो गया है बुरी तरीके से। और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ ऐसी छोटी छोटी उपाय, यानी कि बहुत ही सिंपल, घर में ही आपको वो चीज़ें करनी है और इतनी सिंपल है, हो सकता है आप लोगों में से कुछ चीज़ लोग आप लोग करते भी होंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत छोटे-छोटे उपाय, साथ में एक देने वाली हूँ एक समृद्धि के लिए, यानी कि प्रॉस्पेरिटी के लिए एक ऐसी टिप जिससे आपके घर में हमेशा प्रॉस्पेरिटी बनी रहेगी, बरकत हमेशा बनी रहेगी। तो वीडियो में एंड तक जरूर बने रहेगा, बट उससे पहले ये जान लीजिए मैं कौन। मैं shalini gupta vastu कंसल्टेंट। नमस्ते आप सबको मेरा। आशा करती हूँ आप लोग घर में सब सही होंगे, मजे में होंगे, मस्त होंगे और स्वस्थ होंगे। मेरी ब्लेसिंग्स आपके साथ हैं, आप ये हंसते रहें और मुस्कुराते रहें। दोस्तों आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ ही आज का वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों आज मैं आपसे बात करने वाली हूँ छोटे छोटे उपाय ऐसे कौन से करने से हमारा सोया हुआ भाग्य जाग सकता है। बट उससे पहले एक चीज़ और बताना चाहती हूँ, अगर आप लोग उपाय नहीं करना चाहते हैं, बहुत से लोग हैं जो उपाय नहीं करना चाहते, तो सिर्फ आप कुछ मंत्रास को घर में चला लीजिए, उससे आपकी विशेष पूरी हो जाती हैं। तो वो मंत्रास आपको मेरे चैनल vastumiracles मंत्रा के नाम पे मिल जाएगा, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगी। साथ में यहाँ पे चैनल पर आपको आइकन दिख जाएगा जिससे आप इजीली सर्च कर सकते हैं, यूट्यूब में सर्च कर सकते हैं। तो उसको ज़रूर देखिएगा, क्योंकि वहाँ पे मंडे और फ्राइडे को रात को चैनल पर मंत्रास आते हैं और बहुत जल्द उस पर मैं वेडनेसडे या फिर कोई एक डे पे लाइव आने वाली हूँ और लाइव आके आपके क्वेश्चंस को सुनकर आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व करूँगी। तो बस उसके लिए कुछ थोड़ा सा टाइम बाकी है। फिलहाल आप आज मैं आपसे बात करने वाली हूँ सोए हुए भाग्य को कैसे जगाएं। आगे चलने से पहले थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन एक और देना चाहूँगी आप लोगों के भले के लिए कि मैं कोई भी अपना नंबर कमेंट सेक्शन में नहीं देती। काफ़ी सारे लोग बहुत परेशान हैं, नंबरों पर मिला लेते हैं और फिर पैसे दे देते हैं। तो आप लोग जो भी मेरा वीडियो होता है तो कोशिश कीजिए कम्युनिटी चीज़ को, कम्युनिटी पोस्ट को ज़रूर चेक कीजिए। मैं अपना नंबर कमेंट सेक्शन में कभी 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 नहीं देती, तो प्लीज़ आप लोग अपना दिमाग लगाइए और वहाँ पर मत जाइए। मुझसे पेड कंसल्टेशन लेना है, मेरी वेबसाइट या इंस्टाग्राम आईडी पे देखिए, आपको पेड कंसल्टेशन के ऑप्शंस मिल जाएंगे। चलिए चलते हैं आज के वीडियो की तरफ। बात करने वाली हूँ आज ऐसी चीज़ें ऐसी कौन सी हैं जिससे हमारा सोया हुआ भाग्य जाग सकता है। तो सबसे पहले चीज़ की बात करते हैं। अपने घर में आप जब भी रोटी बनाते हैं, पहली रोटी गाय को ज़रूर निकालिए। देखिए बहुत से लोग करते भी हैं, बट आप लोग अगर इतना कर सकते हैं, सिर्फ एक गाय की रोटी निकाल के रख दीजिए, इससे भी बहुत सारी आपकी परेशानियां जो हैं ख़त्म हो सकती हैं।
चलते हैं दूसरे उपाय की तरफ। सुबह उठते ही अपने हथेलियों को ज़रूर देखिए। हथेलियों को देखकर जो भी आप चाहते हैं वो ज़रूर मांगिए, ज़रूर विश कीजिए और देखिए पूरा दिन आपका कितना अच्छा चाहता है और आप जो भी चाहते हैं वो आपको ज़रूर मिलेगा। आपने सिर्फ हथेलियों को देखना है, जो आपको चाहिए आप वो मांगिए, उनसे विश कीजिए और उसके बाद अपनी आंखों पर, अपने चेहरे पर लगा लीजिए। सुबह उठते ही आपको ये उपाय करना है। आप देखेंगे आपकी लाइफ की बहुत सारी जितनी भी ऑब्स्टेकल्स हैं, जितनी भी परेशानियां हैं, वो सब खत्म हो जाएगी। चलते हैं तीसरे उपाय की तरफ। आप चींटियों को खाना देना ना भूलें। अब उनको कैसे खाने दिया जाएगा? थोड़े से आटे में गुड़ या शक्कर को मिला लीजिए और उसके बाद चींटियों को देना शुरू कर दीजिए। पूरे दिन में या आप 40 दिन तक लगातार ऐसा करेंगे तो भी अच्छा है, नहीं तो आप ऐसा कर सकते हैं जब आपको याद आता है तब कर दीजिए। अगर आपको जल्दी याद आता है तो प्लीज़ करा करिए, क्योंकि ये उपाय बहुत ही अच्छा है। अगर किसी का मनी स्टक हो गया है, पैसे नहीं आ रहे हैं, पैसे आते ही नहीं हैं, तो ये उपाय इतना मैजिकल है कि आपके पैसे आने स्टार्ट हो जाएंगे। चलते हैं चौथे उपाय की तरफ। अपने घर को हमेशा साफ रखो। देखो बहुत सारे घरों में अलग-अलग जगह पे कुछ ना कुछ सामान ढेर पड़ा होता है, उनसे नेगेटिविटी इकट्ठी हो जाती है, जिस वजह से आपकी लाइफ में प्रॉब्लम आना स्टार्ट हो जाती है। अपने घर के एक एक कोने को साफ कीजिए। आप पूरे दिन में, जैसे आप हफ्ते में एक दिन आप चूज़ कर लीजिए, सैटरडे चूज़ कर लीजिए जिस दिन आप सारी सफाइयाँ करेंगे, या संडे को चूज़ कर लीजिए, या जिस दिन आपकी छुट्टी होती है, क्योंकि घर को साफ रखने से आपके घर में पॉजिटिविटी तो अट्रैक्ट होती है, धन का भी आगमन होता है, फाइनेंशियली आपको कोई इश्यूज़ नहीं होते, साथ में रिलेशनशिप या हेल्थ का इशू भी नहीं रहता। तो ये बहुत ही सटीक उपाय है, इसको ज़रूर ध्यान रखिएगा। आप लोग अपना चाहे छोटा सा घर क्यों ना हो, उसको सफाई ज़रूर रखिए। चलते हैं नेक्स्ट उपाय की तरफ। अगर आपके घर में देवी देवताएं हैं, मंत्र, मंदिर है या कुछ भी है, वहाँ पे डेली ताज़े फूल ज़रूर चढ़ाएं डेली। और नेक्स्ट डे वो ताज़े जो अब जो फूल हैं उनको आप बहा सकते हैं, मन, कहीं गंगा जी वगैरह में बहा सकते हैं, नहीं है तो मंदिर में रख कर आ सकते हैं, नहीं है तो आप कहीं पर पेड़ के नीचे भी रख के आ सकते हैं। बट ये उपाय अगर डेली करेंगे तो बहुत अच्छा है। ऐसी चीज़ें करने से आपकी जो लाइफ में ऑब्स्टिकल्स आ रही हैं वो जल्दी से जल्दी ख़त्म हो जाती हैं। चलते हैं नेक्स्ट उपाय की तरफ। आप जब भी घर से बाहर जाते हैं या घर के अंदर आते हैं तो आपके घर में जो भी बड़े बुजुर्ग हैं उनको पैर छूना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि ये भी एक कहते हैं उनकी ब्लेसिंग से हमारे जितने भी हमारी प्रॉब्लम्स हैं वो ज़रूर ख़त्म हो जाती हैं। क्या आप जानते हैं कि जाने अनजाने में हम ये चीज़ें ओवरलुक कर जाते हैं, हम उनके ऊपर ध्यान नहीं देते, अपने काम में इतने बिजी हो जाते हैं कि उनके ऊपर ध्यान ही नहीं जाता। बट अगर ऐसी चीज़ अगर हम करते हैं, उनकी ब्लेसिंग्स लेते हैं, तो आप बस ये समझ लीजिए कि आपका कोई भी काम कभी भी नहीं रुकेगा। तो आने से पहले, घर में जाने से के बाद, जब भी आप घर में जा, घर से बाहर जा रहे हैं तब ज़रूर उनके पैर छू के जाइए, और जब भी घर में आ रहे हैं तब ज़रूर उनके पैर छुइए।
चलते हैं नेक्स्ट उपाय की तरफ। बहुत सरल है और लास्ट उपाय है। अगर आपके घर में तुलसी का पेड़ है या तुलसी का पौधा है तो वहाँ पर डेली आपको जल चढ़ाना है और एक दिया लगाना है। दिया आप घी का लगा सकते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं तो तेल का भी दिया, दिया लगाइए, बट ज़रूर लगाइए। ये उपाय आप सुबह भी कर सकते हैं, शाम भी कर सकते हैं, दोनों समय भी कर सकते हैं, एक टाइम भी कर सकते हैं। करके देखिए, छोटे-छोटे उपाय अगर आप कर लेंगे तो आपका सोया हुआ भाग्य ज़रूर जाग जाएगा। कोई भी काम नहीं बन रहा तो वो ज़रूर बनना स्टार्ट हो जाएगा। अब चलते हैं अब लास्ट टिप की तरफ, जो कि है प्रॉस्पेरिटी टिप। आपको मैंने बोला था कि मैं आपके साथ प्रॉस्पेरिटी टिप ज़रूर शेयर करूंगी। तो आपको क्या करना है, एक फूलदान ले लेना है, उसमें आपने पांच प्रकार के अनाज डालने हैं, यानी कि पांच प्रकार के अनाज आप डाल देंगे, फाइव ग्रेन्स आप डाल देंगे। उसके बाद आपने कुछ सिक्के वहाँ डालने हैं, चावल, गेहूँ और दाल, इस तरीके से आपने लेने हैं। जौ, आप ज्वार, कुछ भी ले सकते हैं, पांच प्रकार के लेने हैं अनाज। उसके बाद उसमें कुछ सिक्के डाल देंगे आप। सिक्के डालना बहुत ज़रूरी है। पैसे से रिलेटेड आपकी जो भी टिप है, जो भी टिप है, जो आप चाहते हैं, जो आप अफर्मेशंस हैं, वो आप एक पेपर पे ग्रीन पेन पे, ग्रीन पेन से लिखकर उसको फोल्ड कर कर आपने उस जार के अंदर डाल दिया है, डाल देना। अब इस जार को आपने अपने रसोई के नॉर्थ में रखना है, आपको अपने रसोई के नॉर्थ में रखना है। और फिर देखिए आपका रुका हुआ धन वापस आ जाएगा। अगर आपके पास पैसे नहीं आ रहे तो पैसा आना स्टार्ट हो जाएगा, पैसे सेव नहीं हो रहे तो पैसे सेव होने स्टार्ट हो जाएंगे। मनी से रिलेटेड ज़बरदस्त उपाय है, करके देखिएगा और रिजल्ट्स मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, thank you friends.